नमस्कार, आदाब, मैं आपका दोस्त फार्मासिस्ट अशफाक स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में बात करेंगे आँखों के इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए यूज़ की जाने वाली ड्रॉप और ऑइंटमेंट ऑफ्लोक्सासिन के बारे में। जानेंगे डिटेल में इसे आँखों के किस प्रॉब्लम में यूज़ की जाती है, कैसे अप्लाई करना चाहिए, क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकती है। तो पूरी जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ। सबसे पहले ofloxacin eye drop के जनरल इंट्रोडक्शन के बारे में जान लेते हैं। तो यह ofloxacin eye drop fluoroquinolone group की मेडिसिन है, जिसे आँखों में हुए बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए यूज़ किया जाता है। यह बैक्टीरिया को किल कर देता है, इसी कारण इसे बैक्टीरिसाइडल ड्रग भी कहा जाता है। ऑफ्लोक्सासिन आई ऑइंटमेंट तथा आई ड्रॉप दोनों प्रिपरेशन में अवेलेबल है। अब जान लेते हैं इस आई ड्रॉप के कुछ पॉपुलर ब्रांड नेम के बारे में जो आसानी से मेडिकल स्टोर पर मिल जाती है, जैसे Oflox eye drop, Exocin eye drop, Zenflox eye drop etcetera. अब बात कर लेते हैं इस ऑफ्लोक्सासिन आई ड्रॉप के यूजेस के बारे में कि इसे किन किन कंडीशन में यूज़ किया जाता है। जैसा कि हमें पता है, यह ड्रॉप एंटीबायोटिक एंटीबैक्टीरियल दवा है जिसे आँखों में हुए बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए यूज़ की जाती है। अगर किसी को बैक्टीरियल conjunctivitis बीमारी हो गई हो, इस कंडीशन में आँखों के वाइट एरिया में इन्फेक्शन के कारण इन्फ्लेमेशन हो जाती है, जिसके कारण आँखों में कई प्रकार की समस्याएं होने लगती है, जैसे आँखों में चुभन होना, जलन होना, आँखों से पानी आना, रेडनेस हो जाना, खुजली होना, आँखों में दर्द होना, इसके अलावे आँखों में पीला चिपचिपा पदार्थ निकलना। इन सभी समस्याओं को ठीक करने के लिए इस ऑफ्लोक्सासिन आई ड्रॉप का यूज़ किया जाता है। इसके अलावे अगर किसी व्यक्ति के आँखों में कंकड़ गिर गया हो या इंसेक्ट चला गया हो तो इस कंडीशन में आँखों में इन्फेक्शन होने का डर रहता है, तो इस स्थिति में भी इस ऑफ्लोक्सासिन आई ड्रॉप को यूज़ किया जाता है। एक आँखों की बीमारी है cornea ulcer, इसमें कॉर्निया पर छाला हो जाते हैं, अल्सर हो जाते हैं, जिसके कारण आँखों से पानी आना, दर्द होना तथा इरिटेशन की स्थिति बनी रहती है। तो इस cornea ulcer को ठीक करने के लिए भी यह आई ड्रॉप का यूज़ किया जाता है। अब बात कर लेते हैं कि इसको आँखों में डालने पर क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट दिख सकते हैं। तो आँखों में इरिटेशन हो सकती है, सूजन हो सकती है, आँखों से पानी आ सकती है, धुंधला दिखाई दे सकता है, सर दर्द हो सकता है। अगर ऐसा या इसके अलावा भी कोई साइड इफ़ेक्ट दिखे तो अपने आँखों को ठंडे पानी से धोएं और अपने डॉक्टर से मिलें।
अब जान लेते हैं कि इस ड्रॉप को कैसे डालें। तो Ofloxacin eye drop और ऑइंटमेंट दोनों को डालने का तरीका बिल्कुल अलग-अलग है। आई ड्रॉप को एक से दो बूंद दिन में दो बार या तीन बार डॉक्टर द्वारा डालने की सलाह दी जाती है और आई ऑइंटमेंट को रात को सोते समय डालने की सलाह दी जाती है। आई ड्रॉप को डालने के लिए आप या तो लेट सकते हैं या बैठ के डाल सकते हैं। इसके लिए आंखों के निचला आईलिड को खींचकर उसमें आई ड्रॉप को डालें और आंखों को ब्लिंक करें और फिर एक से दो मिनट तक आंख बंद रखें, जिससे कि बेहतर रिजल्ट मिले। आई ऑइंटमेंट को काजल की तरह आंखों के निचले हिस्से में लगाएं। इस ड्रॉप या ऑइंटमेंट को तीन से पाँच दिन तक डालने की सलाह दी जाती है। फिर भी अगर समस्या ठीक ना हो तो लंबे समय तक यूज़ करने के लिए डॉक्टर द्वारा एडवाइस दिया जा सकता है। ये थी जानकारी Ofloxacin eye drop और लोशन के बारे में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद।